हिंदुस्तान का दिल धड़का दो। मध्य प्रदेश के balaghat सहित आठ जिलों में होने जा रहे Khelo India youth games को लेकर balaghat में तैयारियां अंतिम दौर में चल रही है। आखिरकार किस तरह से balaghat में तैयारियां की जा रही है, खिलाड़ियों और दर्शकों के लिए क्या व्यवस्था है और प्रशासन के स्तर पर किस तरह से यहां पर सुविधाएं उपलब्ध है खिलाड़ियों के लिए, आइए समझते हैं इस पूरी रिपोर्ट में। इस वक्त मैं मुलना स्टेडियम balaghat में मौजूद हूँ और मेरे पीछे आप देख रहे हैं ये जो पूरा मैदान है फुटबॉल का मैदान है। यहीं पर Khelo India youth games के तहत आठ टीमें जो कि विभिन्न राज्यों से यहां पर पार्टिसिपेट करने के लिए पहुंचेगी, जिनका प्रदर्शन होगा एक फरवरी से दस फरवरी के मध्य। इसी को लेकर यहां पर व्यापक स्तर पर तैयारियां चल रही है। आप मेरे पीछे में देख रहे हैं घास में यहाँ पर आ, वाटर सप्लाई की जा रही है। जस्ट पीछे में आप देख रहे हैं कि जो ग्राउंड है, फुटबॉल का मैदान है, उसमें पेंटिंग हो रही है। किस तरह का, जिस तरह का मैदान होता है आयताकार फुटबॉल का खिलाड़ियों के लिए, तो उस मैदान को सजाया जा रहा है। आसपास यहाँ पर कई होर्डिंग्स लगे हुए हैं kheloindia के। मध्य प्रदेश सरकार और भारत सरकार के सानिध्य में ये पूरा आयोजन हो रहा है और इसमें स्पोर्ट्स एकेडमी ऑफ इंडिया के अलावा फिट इंडिया और जी ट्वेंटी समिट का भी इसमें समावेश किया गया है। इस तरह से ये पूरा आयोजन जो है एक नेशनल स्तर का आयोजन होने जा रहा है और इसकी व्यापक तैयारियां लगातार आप देख रहे हैं। पीछे में आप थोड़ा पीछे में देखेंगे तो यहाँ पर आ, जो दर्शक दीर्घा के लिए जो पूरा गैलरी है उसको आकर्षक पेंटिंग किया गया है, सजाया गया है। उसके ठीक पीछे में आप देख रहे हैं कुछ शेल्टर्स बनाए गए हैं, आर्टिफिशियल शेल्टर्स बनाए गए हैं। इनमें शायद खेलों के जो कोच है, प्रशिक्षक है या खिलाड़ी है वो यहाँ पर रुक सकते हैं। इसके अलावा प्रशासनिक लेवल पर लगातार जो है एसडीएम, कलेक्टर, तहसीलदार और तमाम अधिकारी जो है निरंतर इस आयोजन की समीक्षा कर रहे हैं, इसकी मॉनिटरिंग कर रहे हैं, लगातार ऑब्जर्वर कर रहे हैं कि किस तरह से यहाँ पर व्यवस्थाएं होगी। Balaghat में Khelo India youth games के तहत नेशनल स्तर की जूनियर महिला Football Tournament का आयोजन होने जा रहा है एक से दस फरवरी के मध्य, और इसी को लेकर balaghat एसडीएम संदीप सिंह इस वक्त मैदान में पहुंचे हुए हैं। लगातार वो निरीक्षण कर रहे हैं। किस तरह की तैयारी है प्रशासनिक लेवल पर, सर बताएंगे?
जैसा कि आप देख सकते हो, जो मुल्ला स्टेडियम है, इसको पूरी तरह से हमने तैयार कर लिया है। महिला फुटबॉल के लिए तैयारी पूरी तरह से हो गई है। थोड़े बहुत लास्ट के काम बचे हुए हैं, हम लोग उनको देख रहे थे, जिसमें कि बैरिकेटिंग की जो व्यवस्थाएँ हैं, हम लोग उसको लेकर चिंतित हैं कि पब्लिक कहाँ बैठेगी, किस तरह बैठेगी, बैरिकेटिंग करना है। <clears throat> वीआईपी के जो मूवमेंट्स होंगे उसको देख के हम लोगों ने बैरिकेटिंग स्टार्ट किया है। दूसरी चीज़ है कि जो पगोडा बन रहे हैं, किस किस काम के लिए जो हम लोगों ने बना रखा है उसको सही तरीके से बना रहे हैं। जो मंच बनना है, मंच की हाइट कितनी रहेगी, वीआईपी जहाँ से मूवमेंट करेंगे तो कितने सोफे लगाना है, कितने पासेज हमने जो अलाउ किया है उसके अकॉर्डिंग ही लोग आएँ, बैठें, मैच देखें। और आप देखोगे कि पूरे का पूरा जो हमारी एजेंसी जो इसको करा रही है, उनके भी जो अधिकारी हैं वो भी आए हुए हैं। इसके साथ जो होटल्स हैं जहाँ पे हम <clears throat> अपने स्पोर्ट्स जितने भी हमारे पर्सन आ रहे हैं उनको रुकवाने की व्यवस्थाएँ, अधिकारियों के रुकवाने की व्यवस्थाएँ, उसका उनके जो खाने पीने की जो व्यवस्थाएँ, वो सारी चीज़ें, उनको सबको लेके यार हम लोग एक व्यवस्था देखने के लिए यहाँ उपस्थित हुए हैं। पूरी टीम हमारी देख रही है।
क्या फीडबैक मिला है सर यहाँ स्पोर्ट्स एकेडमी की ओर से?
लगभग लगभग हमारे 95% काम कंप्लीट हो चुके हैं। 5% छोटी छोटी चीज़ें बची हुई है, ये कल तक कंप्लीट कर लेंगे, क्योंकि कल से हमारे यहाँ पे टीम आना शुरू हो जाएंगी और 30 तारीख से जो हमने सारे होटल्स बुक किए हैं तो पूरी की पूरी टीमें आ जाएंगी और 1 तारीख से हम यहाँ पे मैच स्टार्ट कर पाएंगे। तो व्यवस्थाओं को लेके तो मैं संतुष्ट हूँ पूरी तरह से। कलेक्टर साहब को भी हम लोगों ने यहाँ से अभी फॉलोअप देना है, तो साहब को भी फ़ोन लगा के अभी सारी चीज़ें हम डिस्कस करके बताएंगे। एक दो चीज़ें हैं जिसके बारे में डिस्कस करके फाइनल करना है, तो सीओ साहब हैं, हम लोग शाम को जाके वहाँ भी फाइनल करेंगे।
कितनी टीमें इस पूरे टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट करेगी?
अभी तो लगभग 10 टीमें आ रही हैं और एक दो टीमों का ऐसा चल रहा है संशय कि शायद आएंगी कि नहीं आएंगी। 8 टीमों का फाइनल किया है, लेकिन 10 टीमों का पता है कि आ रही हैं।
एक सवाल ये उठ रहा है कि मध्य प्रदेश में अभी तक महिला फुटबॉल टीम के चयन को लेकर, जो खिलाड़ी है उनके चयन को लेकर अभी तक टीम का चयन जो है कंप्लीट नहीं हुआ, ये बातें आ रही है सामने। क्या प्रशासन को पता है इसके बारे में?
यार इस संबंध में हम लोग को अभी संज्ञान में नहीं है चीज़ें, क्योंकि हमारा जो स्तर है हम लोग केवल व्यवस्थाओं को लेके चिंतित रहते हैं। मैच होना है, मैच की व्यवस्था करना है, खिलाड़ियों की व्यवस्था करना, अधिकारियों की व्यवस्था करना, हम उसको लेके चिंतित है, उसमें हम लोग लगे हुए हैं। आपका जो सवाल है इससे अभी संज्ञान में नहीं है।
कुल मिलाकर ये जो पूरा आयोजन होने जा रहा है, इसके माध्यम से किस तरह का संदेश खासकर balaghat जिले वासियों को, प्रदेशवासियों को देना चाहेगा प्रशासन यहाँ से?
प्रशासन यही यार हम लोग सूचना देना चाहते हैं सभी को कि एक तो Tourism बढ़ेगा यहाँ से, क्योंकि नेशनल स्तर के 8 टीमें जो आएंगी तो पूरे देश से आएंगी। जो लोग भी यहाँ आए तो balaghat को एक अच्छा Tourism के नाम से बाहर ले जाके बातें करें कि Tourism के लिए बहुत अच्छी जगह, क्योंकि कान्हा भी है हमारे पास। कान्हा नेशनल पार्क में जब 10 तारीख के बाद भी खिलाड़ियाँ, खिलाड़ी जितने हैं 2 दिन रुकना चाह रहे हैं कि साहब हमको नेशनल पार्क भी देखना है। एक तो वो, दूसरा जो महिलाओं को इस गेम के लिए प्रोत्साहित करने वाली बातें भी हैं, क्योंकि जनरली हम देखते हैं कि फुटबॉल जो है एक मेल गेम बन के रह गया है, तो इन चीज़ों से ये होगा कि महिला भी आगे आएंगी और फुटबॉल को काफ़ी ज़्यादा हम मोटिवेट करके उनको भी ग्राउंड पे ला पाएंगे।
तो Khelo India youth games के माध्यम से संदीप सिंह एसडीएम balaghat ने यह संभावना जताई है कि इसके माध्यम से balaghat में Tourism को काफ़ी हद तक मदद मिलेगी और उसमें अपार संभावनाएं बढ़ेगी। BGT news के लिए कैमरामैन कमल कोडले के साथ यमलेश वंजारी।